नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। हम लोग bihar ssc Inter Level के platform book के प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। आज है प्रैक्टिस सेट नंबर चौदह। इसमें डेढ़ सौ प्रश्नों का सेट है और सारे प्रश्नों को डिटेल सोल्यूशन किया गया है। तो आप जुड़े रहिए हमारे चैनल पे। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि भारत के संविधान का कौन सा भाग वित्त, संपत्ति, अनुबंध और मुकदमे यानी सूट से संबंधित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, भाग ट्वेल्व। भारत के संविधान के भाग ट्वेल्व वित्त, संपत्ति, अनुबंध और मुकदमे से संबंधित है। संविधान के अनुच्छेद दो सौ चौंसठ से तीन सौ ए तक वित्त, संपत्ति, अनुबंध और मुकदमे आदि वर्णन है। अगला है तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस एच के अनुसार किसी राज्य को विधानमंडल निम्न निधि से पंचायतों को सहायता अनुदान देने का प्रावधान कर सकता है। और इसका आंसर हो जाएगा सी, राज्य की संचित निधि से। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस एच के अनुसार किसी राज्य का विधानमंडल राज्य की संचित निधि से पंचायतों की सहायता अनुदान देने का प्रावधान कर सकता है। अगला प्रश्न है कि म्यांमार की आधिकारिक भाषा क्या है? म्यांमार की आधिकारिक भाषा क्या है? और इसका आंसर हो जाएगा बी, बर्मी है। आधिकारिक भाषा बर्मी है और इसकी राजधानी म्यांमार की नैपीदा है। म्यांमार को स्वर्ण पैगोडा का देश कहा जाता है। और रंगून बर्मा में स्थित बहादुर शाह की मजार पर लिखा है कि जफर इतना बदनसीब था कि उसे अपनी मातृभूमि में दफन होने के लिए ज़मीन नसीब नहीं हुई। और इरावती नदी को म्यांमार की जीवन धारा भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन से कथन असत्य है, ये देखना है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ना तो वन और ना तो दो, दोनों असत्य नहीं है, क्योंकि पंचवर्षीय योजनाओं के लक्ष्य समृद्धि, आधुनिकीकरण, आत्मनिर्भरता तथा समानता से था। सीमित संसाधनों के कारण प्रत्येक योजना में पृथक लक्ष्यों का निर्धारण किया गया था, यह भी सही है। तो दोनों कथन सही है। भारत में पंचवर्षीय योजनाओं का संचालन के साथ इनके कुछ लक्ष्यों का निर्धारण किया गया था। लक्ष्य था समृद्धि, आधुनिकीकरण, आत्मनिर्भरता और समानता। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सती प्रथा रोकने का प्रयास किया था? किस सुल्तान ने सती प्रथा रोकने का प्रयास किया? और इसका आंसर हो जाएगा डी, मोहम्मद बिन तुगलक ने। मोहम्मद बिन तुगलक तेरह सौ पच्चीस से इक्यावन तक था, ने पहली बार सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया। अकबर एवं पुर्तगाली गवर्नर अल्बुकर्क ने भी सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया था। नेक्स्ट है, तुलसीदास ने रामचरित रामचरितमानस किसके शासनकाल में लिखी? तुलसीदास ने रामचरितमानस किसके शासनकाल में लिखी? और इसका आंसर हो जाएगा सी, अकबर के शासनकाल में लिखी। तुलसीदास अकबर के समकालीन थे। अकबर के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कहा जाता है और जहांगीर के काल को चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने संगीत और नृत्य पर प्रतिबंध लगाया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, औरंगजेब। औरंगजेब स्वयं वीणा के कुशल वादक था, फिर भी उसने संगीत, चित्रकला, इतिहास लेखन आदि को प्रतिबंधित कर दिया था। भारतीय शास्त्रीय संगीत पर फारसी में सबसे अधिक पुस्तकें औरंगजेब के ही शासनकाल में लिखी गई है। नेक्स्ट प्रश्न है कि कहाँ पर प्राप्त अशोक के अभिलेख स्तंभ के निचले भाग में मयूर का चिन्ह अंकित है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, लौरिया नंदनगढ़ का। लौरिया नंदनगढ़ चंपारण बिहार में स्थित स्तंभ लेख के निचले भाग में मयूर का चिन्ह अंकित है। अशोक के इतिहास की संपूर्ण जानकारी जो है उनके अभिलेखों से मिलती है और अब तक लगभग 40 अभिलेख प्राप्त हो चुके हैं। और इन सभी अभिलेखों में चार लिपियों का प्रयोग किया गया है। कौन कौन सी लिपि? तो ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक एवं अरामाइक। अशोक के अभिलेखों को हम तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं। कौन कौन? तो शिलालेख, स्तंभलेख और गुहालेख। नेक्स्ट है, भारत में मुद्रा आपूर्ति की स्थिति के संबंध में कहा जा सकता है कि, और इसका आंसर हो जाएगा ए, जनता के पास मुद्रा बैंकों में जमा से कम है। भारत में मुद्रा आपूर्ति की स्थिति के संबंध में कहा जा सकता है कि जनता के पास मुद्रा बैंकों में जमा से कम है। भारत में मुद्रा का मापन M one, M two, M three और एम फोर के आधार पर किया जाता है और मुद्रा का मुख्य उद्देश्य विनिमय के साधन और मूल्य का मापक है। मुद्रा का सर्वप्रमुख गुण तरलता है और भारत की प्राचीनतम मुद्रा आहत मुद्रा कहलाता था। नेक्स्ट है, विकास केंद्र उपागम किस योजना के अंतर्गत अपनाया गया था? विकास केंद्र उपागम, और इसका आंसर हो जाएगा डी, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना। चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में क्षेत्रीय विषमता को दूर करने के उद्देश्य के साथ विकास केंद्र उपागम की शुरुआत की गई थी और चतुर्थ चतुर्थ पंचवर्षीय योजना की समय अवधि थी उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी तक। नेक्स्ट है, जो वन चक्रवातों के अवरोधकों का कार्य करते हैं वे वन कौन से हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, मैंग्रोव वन। डेल्टाई प्रदेश में मैंग्रोव वन पाया जाता है जो चक्रवात की गति को रोक देता है। मैंग्रोव वन समुद्र तटीय क्षेत्रों के लवणीय भागों में पाया जाता है और भारत में सुंदरबन डेल्टा में मैंग्रोव वन सर्वाधिक पाया जाता है। नेक्स्ट है, पाटलिपुत्र को पोलीब्रोथा किसने कहा था? पाटलिपुत्र को पोलीब्रोथा किसने कहा था? आंसर हो जाएगा सी, मेगास्थनीज ने कहा था। सेल्यूकस निकेटर का राजदूत मेगास्थनीज जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में राजदूत बनकर आया था, उसने अपनी पुस्तक इंडिका में पाटलिपुत्र को पोलीब्रोथा कहा था। हेनसांग की यात्रियों का राजकुमार कहा जाता था जो हर्षवर्धन के काल में आया था और फाहियान चंद्रगुप्त सेकंड के काल में भारत आया था। अगला है, चंद्र ग्रहण के दौरान चंद्रमा पर पड़ने वाली पृथ्वी की छाया को कितने भागों में बांटा गया है? चंद्र ग्रहण के दौरान चंद्रमा पर पड़ने वाली पृथ्वी की छाया को कितने भागों में बांटा गया है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन? तो अम्बा, पेनम्ब्रा और एटम्ब्रा। अम्ब्रा मतलब यह छाया की सबसे भीतरी और सबसे गहरा भाग होता है अम्ब्रा। पेनम्ब्रा जो होता है यह अम्ब्रा के दोनों तरफ मौजूद हल्की छाया वाला भाग होता है। और एटम्ब्रा उस भाग को कहते हैं जहां से वस्तु का पूरा आकार नजर आता है। अगला है, शिक्षा का वर्धा योजना कब लाया गया? शिक्षा की वर्धा योजना कब लाया गया था? और सही आंसर हो जाएगा बी, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में लाया गया था। उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में महात्मा गांधी ने अपने पत्र द हरिजन में लेखों की एक श्रृंखला प्रकाशित की और उसके माध्यम से एक शिक्षा योजना का प्रस्ताव प्रस्तुत किया, जिसे मौलिक शिक्षा या आधारभूत शिक्षा या गांधी शिक्षा योजना या बुनियादी शिक्षा या वर्धा शिक्षा योजना की संज्ञा दी गई। इस योजना का मूलभूत सिद्धांत शिक्षा के साथ हस्त उत्पाद को प्रोत्साहित करना एवं इसके लिए प्रशिक्षण प्रदान करना है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस कब मनाया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, पंद्रह अक्टूबर को। अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस पंद्रह अक्टूबर को मनाया जाता है और चौबीस अक्टूबर को यूएनए स्थापना दिवस मनाया जाता है। अगर इकतीस अक्टूबर की बात करें तो इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि मनाया जाता है। चौदह अक्टूबर को विश्व मानक दिवस मनाया जाता है। सोलह अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, बोध गया की महाबोधि मंदिर का निर्माण किस काल में हुआ था? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, गुप्त वंश के काल में हुआ था। बोध गया के महाबोधि मंदिर का निर्माण गुप्त काल के अंत में हुआ। रानी अहिल्याबाई ने गया में विष्णुपद मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया। कनिष्क काल में मथुरा कला और गांधार कला में बुद्ध की मूर्ति का निर्माण किया गया और महाबोधि मंदिर का संबंध महात्मा बुद्ध से है। मथुरा कला में सर्वप्रथम बुद्ध की मूर्ति बनाई गई थी। मथुरा कला में सर्वप्रथम बुद्ध की मूर्ति बनाई गई थी। नेक्स्ट है, योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन कब हुआ? नीति आयोग का गठन कब हुआ? इसका सही आंसर हो जाएगा ए, एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को। योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को किया गया है। नीति आयोग का गठन की घोषणा पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौदह ईस्वी को प्रधानमंत्री द्वारा किया गया था और योजना आयोग का गठन पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास ईस्वी को किया गया था। नेक्स्ट है, हदीस है एक, और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। हदीस मोहम्मद साहब के कथनों और उनके जीवन से संबंधित घटनाओं का संग्रह है। कबीर के उपदेश शब्द सिखों के आदि ग्रंथ में संग्रहित है और कबीर के वाणी के संग्रह बीजक नाम से प्रसिद्ध है। तो हदीस क्या है? तो हदीस मोहम्मद साहब के कथनों और उनके जीवन से संबंधित घटनाओं का संग्रह है। नेक्स्ट है, वर्ण व्यवस्था से संबंधित पुरुष सूक्त मूलतः निम्न में से किसमें पाया जाता है? और इसका आंसर जो हो जाएगा, इसका आंसर जो हो जाएगा कौन सा हो जाएगा? तो हो जाएगा सी, ऋग्वेद। वर्ण व्यवस्था से संबंधित पुरुष सूक्त मूलतः ऋग्वेद में पाया जाता है। ऋग्वेद में दसवें मंडल पुरुष सूक्त में समाज के चार वर्णों को बांटा गया है, जिसमें प्रजापति के मुख से ब्राह्मण, भुजा से क्षत्रिय, जांघ से वैश्य यानी चरण से शूद्र की उत्पत्ति बताया गया है। नेक्स्ट है, बहमनी राज्य की प्रथम राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी थी? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, गुलबर्गा। तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने बहमनी साम्राज्य की स्थापना की एवं गुलबर्गा को राजधानी बनाया तथा शिहाबुद्दीन अहमद एक ने बीदर को राजधानी बनाया। नेक्स्ट है, मेरियाना गर्त खाली स्थान में स्थित है, मेरियाना गर्त, और इसका सही जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, प्रशांत महासागर में स्थित है मेरियाना गर्त। मेरियाना गर्त या चैलेंजर गर्त विश्व का सबसे गहरा गर्त है और इसकी गहराई ग्यारह हजार बाईस मीटर है। प्रशांत महासागर की आकृति जो है वो त्रिभुजाकार है और प्रशांत महासागर के दोनों तटों पर बलित पर्वतों की श्रृंखलाएं पाई जाती है। प्रशांत महासागर के पश्चिमी भागों में गर्तों की अधिकता मिलती है। नेक्स्ट है, पुरुषों के उन्नीस सौ तिरासी के विश्व कप क्रिकेट फाइनल में मैन ऑफ द मैच निम्नलिखित में से किसे घोषित किया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा बी, मोहिंदर अमरनाथ को। पुरुषों की उन्नीस सौ तिरासी के विश्व कप क्रिकेट फाइनल में man of the match Mohinder Amarnath को घोषित किया गया था। उन्नीस सौ तिरासी का क्रिकेट विश्व कप इंग्लैंड और वेल्स में आयोजित किया गया था और भारत ने तैंतालीस रनों से वेस्टइंडीज को हराकर जीता था। इस विश्व कप में सर्वाधिक विकेट रोजर बिन्नी अठारह ने अठारह विकेट लिया था और इस विश्व कप में सर्वाधिक रन बनाने वाला डेविड गोवर था। अगला है, भारत में प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन की स्थापना कहाँ हुई? और इसका आंसर हो जाएगा सी, तारापुर में। भारत में प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन की स्थापना तारापुर में की गई और उन्नीस सौ छप्पन में अप्सरा के नाम से किया गया। यह अनुसंधान रिएक्टर था और उन्नीस सौ बहत्तर में तारापुर में परमाणु ऊर्जा का उत्पादन प्रारंभ हुआ। अगला प्रश्न है कि बिहार के प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री कौन थे? बिहार के प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री कौन थे? और इसका आंसर हो जाएगा ए, महामाया प्रसाद सिन्हा। महामाया प्रसाद सिन्हा बिहार के प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री थे। महामाया प्रसाद सिन्हा पाँच मार्च उन्नीस सौ सड़सठ से अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ तक मुख्यमंत्री रहे। बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण थे और बिहार के प्रथम दलित मुख्यमंत्री भोला पासवान शास्त्री थे। और बिहार में सबसे अधिक बार आठ बार मुख्यमंत्री पद के शपथ लेने वाले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं। नीतीश कुमार प्रथम बार दो हज़ार ईस्वी में मुख्यमंत्री पद के शपथ लिए थे। नेक्स्ट है, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की गई थी। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना विलियम जोन्स के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है, संविधान के निम्नांकित में से किस प्रावधान के अंतर्गत भारतीय संसद का नया राज्य बनाने का अधिकार है? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, अनुच्छेद तीन। संविधान के अनुच्छेद तीन के प्रावधान के अंतर्गत भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार देती है। अनुच्छेद तीन के अंतर्गत नया राज्यों का निर्माण, वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन करने का अधिकार भारतीय संसद को है।
अगला प्रश्न है कि फीफा विश्व कप 2026 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? फीफा विश्व कप 2026 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? और इसका सही जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा D, USA, United State, Canada और मैक्सिको में किया जाएगा। 2022 का फीफा विश्व कप का आयोजन कतर में आयोजित किया गया था, जिसमें अर्जेंटीना ने फ्रांस को पराजित कर विजय प्राप्त किया। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मानव के दुर्व्यवहार और बलात् श्रम को रोकने का प्रयास किया गया है? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, अनुच्छेद 23 में। अनुच्छेद 23 के अनुसार बलात् श्रम एवं मानव अंगों का व्यापार दुर्व्यवहार प्रतिबंध पर से है और अनुच्छेद 24 के अनुसार 14 वर्ष तक के बालकों को जोखिम वाले काम पर नहीं लगाया जा सकता है। और 25 में वर्णन है कि स्वेच्छा से किसी भी धर्म को अपनाने से संबंधित है। 26 में धार्मिक सम्मेलन और प्रशासन चलाने की स्वतंत्रता दिया गया है और अनुच्छेद 27 में धार्मिक आय को कर मुक्त रखा गया है और 28 में सार्वजनिक शिक्षण संस्थान में धर्म अवशेष की शिक्षा नहीं देने से संबंधित है। अगला है, संघीय संसद का निम्न अथवा लोकप्रिय सदन आप किसे संबोधित करते हैं? और इसका आंसर हो जाएगा डी, लोकसभा। संघीय संसद का लोकसभा का लोकप्रिय सदन के रूप में संबोधित किया जाता है और राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है। राज्यसभा को विघटित नहीं किया जा सकता है। लोकसभा का गठन अनुच्छेद 81 के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट है, भारत के वे पहले उपराष्ट्रपति जिनकी कार्यकाल के दौरान मृत्यु हुई थी कौन थे? और इसका आंसर हो जाएगा ए, कृष्णकांत। एकमात्र उपराष्ट्रपति कृष्णकांत जिनका कार्यकाल उन्नीस सौ संतानवे से 2002 तक था, जिनकी मृत्यु कार्यकाल में हुई। जुलाई 2023 में संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय जीव विज्ञान ओलंपियाड 2023 में भारत ने कौन सा स्थान हासिल किया? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, पहला स्थान हासिल किया। जुलाई 2023 में संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय जीव विज्ञान ओलंपियाड 2023 में भारत ने पहला स्थान हासिल किया है। इस ओलंपियाड में भारत और सिंगापुर ने पहला स्थान प्राप्त किया। इस दौरान भारत को 4 स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ। पैंतीसवां अंतर्राष्ट्रीय जीव विज्ञान ओलंपियाड 2024 का आयोजन कजाकिस्तान में किया जाएगा। अगला है, निम्न में से कौन पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, ग्यारहवीं अनुसूची। तिहत्तरवां संशोधन के द्वारा संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया और अनुच्छेद 243 से 243 न तक के आधार पर पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दिया गया। और चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान में बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, जो नगर पालिकाओं से संबंधित है तथा इसमें 18 विषय जोड़े गए। ग्यारहवीं अनुसूची में 29 विषय का समावेश किया गया था। नेक्स्ट है, भारत के आर्थिक नियोजन के क्षेत्र में एक शोषण विहीन समाज की स्थापना के उद्देश्य से किसने सर्वोदय योजना प्रस्तुत की थी? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, जयप्रकाश नारायण ने। 1950 में सर्वोदय योजना का प्रारंभ जयप्रकाश नारायण के द्वारा किया गया था। 1945 ईस्वी में श्री एम एन रॉय ने जन योजना प्लान बनाई थी और 1944 में भारत सरकार ने नियोजन एवं विकास विभाग नामक नया विभाग खोला था। और 1944 में श्री मन नारायण ने गांधीवादी योजना बनाई थी।
नेक्स्ट है, 21 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? 21 अप्रैल को आंसर हो जाएगा ए, सिविल सेवा दिवस मनाया जाता है। पूर्ण स्पर्धा में कीमत का लेन देन आप किसे मानते हैं? और इसका सही जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, फर्म को। पूर्ण स्पर्धा में कीमत का लेन देन फर्म से मानते हैं। पूर्ण स्पर्धा में फर्म में प्रवेश करना और बाहर निकालना दोनों आसान होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से भूटान की मुद्रा क्या है? और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, नगुलट्रम। भूटान का मुद्रा क्या है? नगुलट्रम। नेपाल की अगर बात किया जाए तो रुपया है, बांग्लादेश के टका है और म्यांमार के जो है वो है कयात है। नेक्स्ट प्रश्न है, उस राजा का नाम जो खिलजी वंश से संबंधित नहीं था। उस राजा का नाम जो खिलजी वंश से संबंधित नहीं था, आंसर हो जाएगा डी, मलिक काफूर। मलिक काफूर अलाउद्दीन खिलजी का सफल सफल सेनानायक था, जिसे एक हजार दिनार में गुजारा अभियान गुजरात अभियान में खरीदा था। गुलाम वंश के शासन को समाप्त कर 1290 ईस्वी में जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने खिलजी वंश की स्थापना की। इसने अपनी राजधानी किलखोरी को बनाया था। नेक्स्ट है, अंग्रेजों ने सिक्के ढालने की टकसाल सर्वप्रथम कहाँ स्थापित की? और इसका आंसर हो जाएगा डी, कलकत्ता में। अंग्रेजों के सिक्के ढालने की टकसाल सर्वप्रथम कलकत्ता में स्थापित की गई। भारत की आधुनिकतम टकसाल नोएडा में उन्नीस सौ नवासी स्थिति उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में स्थापित किया गया। भारत में चार मिंट टकसाल है जिनके पास सिक्के बनाने का अधिकार है। अगला है, भारत के उस राज्य का नाम बताइए जहां जंगली गधों का एकमात्र अभ्यारण्य स्थित है। और इसका आंसर हो जाएगा बी, गुजरात में। एकमात्र जंगली गधों का अभ्यारण्य गुजरात के कच्छ के रण में है। गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में है, सिंह के लिए विशेष रूप से है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान एक सिंह वाला गेंडा के लिए है। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है। और कैलाश सांखला को टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि टाइगर मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, तो कैलाश सांखला को। राष्ट्रमंडल खेल 2022 पदक तालिका में भारत कुल कितने पदक के साथ चौथा स्थान प्राप्त किया? और इसका सही आंसर हो जाएगा इकसठ। राष्ट्रमंडल खेल 2022 पदक तालिका में भारत कुल इकसठ पदक के साथ चौथा स्थान प्राप्त किया। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में प्रथम स्थान पर ऑस्ट्रेलिया रहा, दूसरा स्थान पर इंग्लैंड रहा और तीसरे स्थान पर कनाडा रहा। इकसठ पदक में 22 स्वर्ण, 16 रजत और 23 कांस्य पदक के साथ भारत चौथे स्थान पर रहा था। भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने राष्ट्रमंडल खेल में ऑस्ट्रेलिया से हारने के बाद रजत पदक जीतने में सफल रहे। और इस खेल का शुभंकर था पेरी ए बुल। पहला राष्ट्रमंडल खेल 1930 में हैमिल्टन कनाडा में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है, अरावली पर्वत श्रृंखला निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित है? नहीं है। अरावली पर्वत श्रृंखला निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, पंजाब में।
यह प्राचीनतम मुर्दार अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है जो राजस्थान बांगर को केंद्रीय उच्च भूमि से अलग करने वाली संरचना है और इसकी उत्पत्ति प्री कैम्ब्रियन काल में हुई है। नेक्स्ट है, लोक लेखा समिति अपनी वार्षिक रिपोर्ट किसे पेश करती है? और इसका आंसर हो जाएगा बी, लोकसभा अध्यक्ष को। लोक लेखा समिति कैग की रिपोर्ट की समीक्षा कर अपना रिपोर्ट लोकसभा अध्यक्ष को सौंपता है। लोक लेखा समिति में 22 सदस्य होते हैं और इसका अध्यक्ष विपक्ष पार्टी के नेता होते हैं। लोकसभा के 15 और राज्यसभा के 7 सदस्य होते हैं लोक लेखा समिति में। किस भारतीय राज्य में ईसाई जनसंख्या का प्रतिशत उच्चतम है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, मिजोरम। प्रतिशत के हिसाब से ईसाई की जनसंख्या मिजोरम राज्य में सर्वाधिक है, जबकि ईसाइयों की जनसंख्या सर्वाधिक गोवा राज्य में है। अगला है, भारत के संविधान की निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद जो है वो पाकिस्तान के कुछ प्रवासियों की नागरिकता के अधिकारों से संबंधित है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, अनुच्छेद 7। भारत के संविधान का अनुच्छेद 7 पाकिस्तान के कुछ प्रवासियों की नागरिकता के अधिकारों से संबंधित है। भारतीय संविधान के भाग सेकंड में अनुच्छेद 5 से 11 में नागरिकता से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख है। भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है। अगला प्रश्न है कि किस नागरिक सम्मान की आकृति पीपल के पत्ते के समान होती है? पीपल के पत्ते के समान होती है और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, भारत रत्न। भारत रत्न सम्मान की आकृति पीपल के पत्ते के समान होता है। भारत सरकार का दिए जाने वाला भारत रत्न पुरस्कार के लिए नगद राशि नहीं दी जाती है और यह रत्न भारत रत्न की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में हुआ है, जिसे जनता पार्टी की सरकार द्वारा 1978 में बंद कर दिया गया था, किंतु 1980 में कांग्रेस सरकार ने इसे फिर से शुरू किया था और सर्वप्रथम डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को ये भारत रत्न का सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट है, ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में मार्ले मिंटो सुधारों की घोषणा किस वर्ष की गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, 1909 में। ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में मार्ले मिंटो सुधार की घोषणा 1909 में की गई। मार लॉर्ड मिंटो वायसराय तथा जॉन मार्ले भारत सचिव था। मार्ले मिंटो सुधार के तहत मुस्लिम लीग को पृथक निर्वाचन की प्रावधान किया गया। नेक्स्ट है, नवनिर्मित संसद भवन में कुल कितने संसद को बैठने की क्षमता है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, 1272। नवनिर्मित संसद भवन में कुल संसद सांसद को बैठने की क्षमता 1272 है। नवनिर्मित संसद भवन का निर्माण सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड द्वारा किया गया है। पुराने संसद भवन का निर्माण कार्य उन्नीस सौ इक्कीस से सत्ताईस के बीच किया गया था, जिसके वास्तुकार एडविन लुटियस एवं हवर्ड बेकर थे और नए संसद भवन का वास्तुकार बिमल पटेल है बिमल पटेल है और पुराने संसद भवन को अब संविधान सदन के नाम से जाना जाएगा।
अगला है, हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई ने किस राज्य के समुद्री क्षेत्र से एकत्र किए गए तलछट के नमूनों में दुर्लभ धातु वेनेडियम की खोज की गई? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, गुजरात। हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने गुजरात के समुद्र क्षेत्र से एकत्र किए गए तलछट के नमूनों में दुर्लभ धातु वेनेडियम की खोज की गई। वेनेडियम चांदी की तरह श्वेत धातु है जो मुख्यतः तन्य व आघातवर्धक भी होता है और इसकी परमाणु संख्या तेईस होता है। नेक्स्ट है, 20 सितंबर 2023 को गणेश चतुर्थी के अगले दिन पारंपरिक रूप से नुआखाई उत्सव कहाँ मनाया गया? और इसका आंसर हो जाएगा डी, उड़ीसा में मनाया गया। नुआखाई राज्य में एक वार्षिक फसल उत्सव है जो नए चावल के मौसम के आगमन का प्रतीक है। नुआखाई उत्सव, नवकलेबर उत्सव, कलिंग महोत्सव, कोणार्क नृत्य महोत्सव, राजा परवा, रथ यात्रा, छऊ जैसे प्रमुख महोत्सव उड़ीसा में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है, 31 मार्च 2023 को नाटो संगठन का नया इकतीसवां सदस्य राष्ट्र कौन बना? इकतीसवां सदस्य राष्ट्र कौन बना? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, फिनलैंड बना। इकतीसवां सदस्य फिनलैंड बना। उन्नीस सौ उनचास में स्थापित नाटो अथवा उत्तर अटलांटिक संधि संगठन एक राजनैतिक और सैन्य संगठन है जिसका मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में स्थित है। नेक्स्ट है, कांच की गहरा नीला रंग किससे मिलता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, कोबाल्ट ऑक्साइड से। कांच का गहरा नीला रंग कोबाल्ट ऑक्साइड से मिलता है और कांच में गहरा काला रंग रजत ब्रोमाइड से मिलता है। फेरस सल्फेट का प्रयोग स्याही बनाने, मोहर लवण एवं रंग उद्योग में किया जाता है। आयरन सल्फाइड इसे झूठा सोना या बेवकूफ़ों का सोना कहा जाता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, दूध को कुछ देर खुले में रखे जाने पर उसका स्वाद खट्टा हो जाता है, यह किसके बनने के कारण होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, लैक्टिक अम्ल के बनने के कारण होता है। दूध से दही बनने की प्रक्रिया में लैक्टिक यानी लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु का योगदान होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि वायुमंडल में ओजोन परत के ह्रास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक द्रव्य उत्तरदायी है? सही आंसर हो जाएगा सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। सीएफसी वायुमंडल में ओजोन परत के ह्रास के लिए जिम्मेदार है। सीएफसी गैस का फ्रियॉन गैस भी कहते हैं। सीएफसी गैस फ्रिज, कूलर आदि से निकलने वाला गैस है। नेक्स्ट है, पुस्तक जादूनामा जावेद अख्तर एक सफ़र के लेखक कौन है? इसका सही आंसर हो जाएगा डी, अरविंद मंडलोई। पुस्तक जादूनामा जावेद अख्तर एक सफ़र पुस्तक के लेखक अरविंद मंडलोई है। नेक्स्ट है, मानव में मुख्य नाइट्रोजनी अपशिष्ट कौन सा है? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, यूरिया। मानव में मुख्य नाइट्रोजनी अपशिष्ट क्या है? वो है यूरिया। अगला है, निम्नलिखित में से किसे फुल्स गोल्ड के रूप में जाना जाता है? फुल्स गोल्ड के रूप में जाना जाता है और इसका आंसर हो जाएगा C, F E S two, यानी फुल्स गोल्ड। फुल्स गोल्ड के रूप में जाना जाता है एफ ई एस टू।
खाद्य श्रृंखला में किसी जीव को विशिष्ट स्थिति क्या कहलाती है? खाद्य श्रृंखला में किसी जीव की विशिष्ट स्थिति क्या कहलाती है? और इसका आंसर हो जाएगा बी, पोषी स्तर कहलाती है। थैलासीमिया एक आनुवंशिक बीमारी है, यह किसको प्रभावित करती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, ये रुधिर को प्रभावित करती है। थैलेसीमिया एक आनुवंशिक बीमारी है जिसके होने के बाद रुधिर को प्रभावित करती है। विटामिन के शरीर के अंदर ब्लड को जमने नहीं देता है। नेक्स्ट है, असमान वेग और एक समान त्वरण, असमान वेग और एक समान त्वरण के साथ चल रहे पिंड के लिए इसका आंसर हो जाएगा डी, वेग समय ग्राफ रैखिक होता है। क्या होता है? वेग समय अगर इधर बी है टी है तो ये हो जाएगा इस तरह का। नेक्स्ट है, जल का वैद्युत अपघटन खाली स्थान का एक उदाहरण है और इसका आंसर हो जाएगा बी, वियोजन अभिक्रिया। जल का वैद्युत अपघटन वियोजन अभिक्रिया का एक उदाहरण है। जल के वैद्युत अपघटन में जल ऑक्सीजन और हाइड्रोजन गैस में टूट जाता है। जल के वैद्युत अपघटन के लिए एक दशमलव दो तीन वोल्ट का संभावित अंतर आवश्यक है। अगला प्रश्न है कि ध्वनि की आवृत्ति तरंगदैर्ध्य और चाल के बीच क्या संबंध है? इसका जो संबंध है वो है डी, भी बराबर होता है एन लैम्डा, तो यहाँ एन बराबर है भी बाई लैम्डा, तो आंसर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न है, सुमेलित करना है इनमें से कौन सा सही। एक तरफ सूची वन दिया हुआ है, सूची दो दिया है। आइए, हाइड्रोक्लोरिक दाब का सिद्धांत किसने दिया था? तो पास्कल ने। गति का जड़त्व सिद्धांत किसने? तो वो है गैलीलियो ने। सौर प्रणाली की हेलियोसेंट्रिक सिद्धांत किसने? इसका आंसर हो जाएगा ए, कोपरनिकस। गुरुत्वाकर्षण का सर्वत्रिक नियम न्यूटन ने दिया। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा? तो बी, तीन दो एक चार। अगले प्रश्न पे चलते हैं। फिर से सूची एक और सूची दो को सुमेलित करना है और दिए गए कूटों को सही उत्तर करना है। तो आइए देखते हैं क्या हो सकता है कि एक फर्मी बराबर क्या हो सकता है, तो ten to the power minus fifteen metre, एक एंगस्ट्रम बराबर ten to the power minus ten metre, एक प्रकाश वर्ष बराबर अगर हम लेते हैं तो नौ दशमलव चार छः गुना दस के पावर पंद्रह मीटर और एक पार्सेक बराबर तीन दशमलव जीरो आठ गुना दस के पावर सोलह मीटर। और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, तीन एक चार दो। नेक्स्ट है, का, कार्नोटाइट किसका अयस्क है? कार्नोटाइट किसका अयस्क है? इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी, यूरेनियम का। कार्नोटाइट यूरेनियम धातु का अयस्क है और यूरेनियम को आशा धातु कहा जाता है। भारत में यूरेनियम का सर्वाधिक उत्पादन झारखंड के जादूगोड़ा में होता है। पिंच ब्लेड भी यूरेनियम धातु का अयस्क है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से संतृप्त वसा अम्ल छाटिए। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, ए और बी दोनों, एसिटिक एसिड और पोमेटिक एसिड दोनों। नेक्स्ट है, मम्स है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, विषाणु द्वारा उत्पन्न रोग है। मम्स यानी गलसुआ विषाणु के कारण होने वाला लार ग्रंथियों को एक गंभीर संक्रमण है, जिसे एक टीके द्वारा आसानी से रोका जा सकता है और यह रोग संक्रमित लार के माध्यम से फैलता है। अगला है सूची एक और सूची दो को सुमेलित करना है। आइए देखते हैं कि कौन सा सही हो जाएगा। अगर सर्दी की बात करें तो सर्दी जो होता है वो क्या होता है, विषाणु से होता है, यानी वायरस से होता है। फाइलेरिया की हम बात करें तो परजीवी क्रीम से होता है। मलेरिया की अगर हम बात करें तो ये पर, परजीवी प्रोटोजोआ से होता है। और आंत ज्वर की बात करें तो ये बैक्टीरिया से होता है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा बी, एक तीन चार दो। अगला प्रश्न है, अंतरिक्ष यान में ऑक्सीजन की आपूर्ति के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले एक कोशीय शैवाल का नाम क्या है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, क्लोरेला। अंतरिक्ष यान में ऑक्सीजन की आपूर्ति क्लोरेला नामक शैवाल के द्वारा होता है। लाल सागर का लाल रंग ट्राइकोडेस्मिया इरिथ्रियम नामक नील हरित शैवाल के कारण होता है और नील हरित शैवाल को साइनोबैक्टीरिया भी कहा जाता है। कुछ प्रश्न पूछा जाता है शैवाल के बारे में कि बर्फ पर उगने वाले शैवाल को क्या कहते हैं, तो क्रिप्टोफाइट्स कहते हैं। और चट्टान पर उगने वाले शैवाल को लिथोफाइट्स कहते हैं। कछुए के पीठ पर उगने वाले शैवाल प्रोटोडर्मा कहते हैं और घोंघे के ऊपर पाए जाने वाला शैवाल क्लेडोफोरा कहलाते हैं। शैवाल के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहते हैं और लेमिनेरिया नामक समुद्री शैवाल से आयोडीन प्राप्त किया जाता है। ये सारे पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कैल्शियम कार्बाइड पर पानी गिराने से उत्पन्न गैस होती है और इसका सही जवाब हो जाएगा डी, एसिटिलीन गैस होती है। कैल्शियम कार्बाइड का फार्मूला सी ए सी टू होता है, प्लस अगर उसमें एच टू पानी गिराने पर वो क्या बन जाता है, सी टू एच टू बनता है, प्लस सी ए ओ बनता है। सी टू एच टू बराबर एसिटिलीन। नेक्स्ट है, कुछ ऑटोमोबाइल्स में पीले रंग के अतिरिक्त हेडलाइट्स क्यों लगे होते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, पीला प्रकाश कोहरे को भेद देता है और कोहरे भरी रात में मार्ग को प्रकाशित रखता है। पीले रंग के प्रकाश में कोहरे की भेद देने की क्षमता होती है। खास करके जाड़े के मौसम में कोहरे के साथ चलने में पीले प्रकाश का योगदान होता है, जो हमें मार्ग को स्पष्ट या हल्का धुंधला दिखाई देता है। ऑटोमोबाइल्स में पीले रंग के हेडलाइट्स लगे होते हैं। पीले रंग का प्रकाश मोनोक्रोमैटिक होता है। नेक्स्ट है, पोर्टलैंड सीमेंट के प्रमुख संगठनों में शामिल है और इसका आंसर हो जाएगा D, lima silica alumina. Lima silica alumina Portland cement का प्रमुख संगठनों में है लाइमा पचास से साठ परसेंट, सिलिका बीस से पच्चीस परसेंट और एल्युमिनियम जो होता है वो पाँच से दस परसेंट। नेक्स्ट देखते हैं, इंसुलिन स्रावित होती है और इसका सही जवाब हो जाएगा ए, पैनक्रियाज अग्न्याशय में। इंसुलिन स्रावित पैनक्रियाज अग्न्याशय ग्रंथि से होता है। इंसुलिन की कमी से मधुमेह या डायबिटीज नामक रोग हो जाता है, जो रुधिर में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ने से होता है। इंसुलिन की खोज बैंटिंग एवं बेस्ट ने कब किया था? तो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में किया था। अवतल लेंस के मुख्य फोकस पर मिलती हुई प्रतीत होने वाली प्रकाश किरण अपवर्तन के बाद खाली स्थान निकलेगी और इसका आंसर हो जाएगा सी, मुख्य अक्ष के समानांतर।
अगला प्रश्न है कि मेंडलीफ के आवर्त सारणी निम्नलिखित समूहों में से किस तत्व समूह के बाद तालिका में जगह मिली? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, मेंडलीफ के आवर्त सारणी में एस सी, जी ए और जी तत्व समूहों के बाद तालिका में जगह मिली। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस धातु में सर्वाधिक विद्युत संवाहकता होती है? निम्नलिखित में किस धातु में सर्वाधिक विद्युत संवाहकता होती है? और इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी, चांदी में। चांदी धातु में सर्वाधिक विद्युत संवाहकता होती है। चांदी पंचम आवर्त व उपवर्ग षष्ठ का तत्व है जिसका परमाणु क्रमांक कितना है? सैंतालीस है। चांदी प्रकृति में मुक्त एवं संयुक्त दोनों अवस्था में पाया जाता है और इसका निष्कर्षण मुख्यतः अर्जेंटाइट अयस्क से किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, किन्हीं दो संख्याओं का योग तथा गुणनफल क्रमशः ग्यारह तथा अठारह है तो उनके व्युत्क्रमों का योग कितना होगा? तो इसे किस तरह सोल्व करेंगे कि माना दो संख्याएं कितनी है, ए और बी है, और दोनों संख्याओं का योग पूछ दिया हुआ है कितना, तो ग्यारह, ए प्लस बी बराबर ग्यारह दिया हुआ है, और दोनों संख्याओं का गुणनफल कितना दिया हुआ है, तो अट्ठारह, तो ए इंटू बी बराबर दिया हुआ है कितना, अट्ठारह। अब कह रहा है कि उनके व्युत्क्रमों का योग कितना होगा, तो पहले हमें ए और बी निकालना होगा। तो दोनों अगर हम इसको एक समीकरण एक और समीकरण दो मान लेते हैं तो करते हैं क्या कि ए प्लस बी बटा ए बी करते हैं, तो हमारा हो जाएगा ग्यारह बटा अट्ठारह हो जाएगा। अब इसको अलग अलग कर देते हैं, ए बटा ए बी प्लस बी बटा ए बी, बी बी इसमें कट गया, ए इसमें कट गया, तो जो हमारा निकल कर आएगा वो निकल के आएगा वन बटा बी प्लस वन बटा ए। प्रश्न में करा उनके व्युत्क्रमों का योग, तो व्युत्क्रम तो हो गया वन बटा ए, आइए वन बटा बी हो गया, योग कितना होगा, तो जो हमारा निकल कर आ जाएगा, जो हमारा जो पहले था कितना ग्यारह बटा अठारह, वही इसके व्युत्क्रमों का योग हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा ग्यारह बटा अठारह, यानी सही जवाब हो जाएगा बी। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं कि यदि एक संख्या का एक तिहाई उसकी क्रमानुयायी संख्याओं के पांचवें भाग से एक अधिक है तो वह संख्या क्या होगा। क्रमानुयायी संख्या का मतलब अगर ये चार है तो इसका अगला पाँच जो होगा वो क्रमानुयायी संख्या होगा। तो कह क्या रहा है कि एक संख्या का एक तिहाई, माना कि वह संख्या अगर हम एन मानते हैं तो संख्या का एक तिहाई उसके क्रमानुयायी संख्या को क्या हो जाएगा एन प्लस वन, संख्या के पांचवें भाग से एक अधिक है, एक अधिक है, यही हमारा इक्वेशन निकल कर आया। एन बटा थ्री बराबर एन प्लस वन बटा फाइव प्लस वन। जब इसे आप सोल्व कीजिएगा तो हमारा एन का जो मान आएगा वो क्या आएगा, तो एन का मान जो आएगा वो होगा छः बटा पाँच गुना पंद्रह बटा दो यानी तीन, पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन हो जाएगा नौ, और इसका आंसर हो जाएगा, इनका मान क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, पहले दो वर्षों में ब्याज चार दर जो है वो चार परसेंट है, अगले तीन वर्षों में जो ब्याज है वो क्या हो जाएगा, वो पाँच परसेंट है, और पाँच वर्ष से अधिक अवधि पर ब्याज कितना है, आठ परसेंट है। यदि सात वर्ष बाद मिलने वाला ब्याज सात सौ अस्सी रुपये है तो मूलधन ज्ञात कीजिए। दो वर्षों में चार परसेंट है और तीन वर्षों में पाँच परसेंट है, तो पाँच वर्ष तो हो गया। अब उसके बाद पाँच वर्ष से अधिक पर ब्याज कितना होगा, तो आठ परसेंट है, कितना है वो दो साल का ही होगा क्योंकि टोटल सात वर्ष ही कह रहा है। तो प्रश्न में जो कह रहा है कि मूलधन बराबर हम मान लेंगे क्या, मूलधन बराबर एक्स मान लेंगे, तो एक्स गुना दो गुना चार बटा सौ प्लस, अब ये जो तीन साल के लिए है कितना, एक्स गुना तीन गुना पाँच परसेंट के ब्याज पे, तो हो जाएगा सौ। अब लास्ट वाला जो आठ परसेंट है वो दो साल के लिए है, एक्स प्लस एक्स गुना दो प्लस आठ गुना आठ बटा सौ। अगर ये तीनों को हम जोड़ेंगे तो ये हमारा जो निकल कर आएगा वो सात सौ अस्सी के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ से हम एक्स का जब मान सोल्व करेंगे तो इसका जो आंसर आ जाएगा वो हो जाएगा दो हज़ार। तो सही आंसर हो जाएगा बी। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि यदि जेड के बीस परसेंट का दस परसेंट पचास हो तो जेड का मान क्या होगा। जेड का बीस परसेंट क्या कर रहा है, जेड का बीस परसेंट का दस परसेंट हमारा कितना होगा, पचास होगा। तो यहाँ से जेड का मान निकालेंगे क्या हो जाएगा, पच्चीस सौ हो जाएगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि यदि एक आठ सेंटीमीटर लंबा दो सेंटीमीटर आधार त्रिज्या वाले लोहे को ठोस बेलन पिघलाकर तीन ठोस गोले में बदला जाता है तो प्रत्येक गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होगा। तो बेलन की त्रिज्या दिया हुआ है आर कितना दिया हुआ है दो सेंटीमीटर और ऊंचाई एच दिया हुआ है आठ सेंटीमीटर। अब कह रहा है कि बेलन का आयतन बराबर क्या होता है, बेलन के आयतन बराबर, तो आयतन बराबर होता है तीन गुना गोले का आयतन, ये प्रश्न में करा है। तो बेलन के आयतन pi r square h, pi r square h बराबर थ्री गुना four by three pi r cube, या स्मॉल are cube है क्योंकि गोले के आयतन है, और यहाँ पर जो आर है वो बेलन के आयतन। अब यहाँ में फार्मूला में रख देना है बड़ा आर और एच का, और स्मॉल are निकल के आ जाएगा। तो स्मॉल are जो होगा यानी गोले का जो रेडियस होगा वो निकल के आ जाएगा कितना, दो सी एम आ जाएगा। अब गोले की त्रिज्या दो सी एम दिया हुआ है तो गोले के पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होगा, तो जो गोले के पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर फार्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर. तो आप इसे सोल्व कीजिएगा तो निकल कर आएगा सोलह पाई। तो आंसर जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा डी सोलह पाई। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी धन पर साधारण ब्याज मूलधन का नौ बटा सोलह है, यदि ब्याज की दर तथा समय में वर्षों के संख्यात्मक मान बराबर हो तो यह समय कितने वर्ष होगा। तो मूलधन बराबर अगर हम यहाँ एक्स मान लेते हैं, समय कितना कह रहा है तो जितना आर है और दर भी कितना है आर है। अब इसका जो ब्याज हो जाएगा एक्स गुना आर गुना आर बटा सौ हो जाएगा, यानी एक्स आर स्क्वायर बटा सौ हो जाएगा ब्याज। प्रश्न में कह रहा है कि साधारण ब्याज मूलधन का नौ बटा सोलह है, तो यानी मूलधन एक्स था उसका साधारण ब्याज क्या है नौ बटा सोलह, यानी पाई आर स्क्वायर बटा सौ, सॉरी पाई ने एक्स आर स्क्वायर बटा सौ बराबर हो जाएगा नौ एक्स बटा सोलह, क्योंकि ये मूलधन का नौ बटा सोलह है ब्याज। यहाँ से हम क्या करेंगे कि एक्स का जो हमारा मान है वो तो कट जाएगा, आर का मान हमारा निकल कर आ जाएगा कितना, तो वो आ जाएगा तीस बटा चार, यानी सात पूर्णांक एक बटा दो परसेंट या सात पूर्णांक एक बटा दो वर्ष कह सकते हैं, क्योंकि दोनों सेम है। तो आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी। अगला प्रश्न है कि यदि x plus one by x बराबर पाँच हो तो x square plus one by x square का मान कितना होगा। तो एक फार्मूला जानते हैं कि a plus one by a बराबर क्या हो, बी हो, तो जो होगा निकल कर a square plus one by a square बराबर हो जाएगा बी स्क्वायर माइनस दो होता है, बी स्क्वायर माइनस दो होता है। तो बी के जगह पर पाँच है तो पचरे पच्चीस हो जाएगा और दो घट जाएगा, तो जो आंसर हमारा निकल के आएगा वो होगा तेईस, आंसर बी हो जाएगा। और नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। यदि 80 विद्यार्थी वाली कक्षा में 60% बालक है, 40% के पास प्रथम श्रेणी की डिग्री है तथा पाँच पचास परसेंट बालकों के पास प्रथम श्रेणी की डिग्री है, तो प्रथम श्रेणी डिग्री वाले बालिकाओं की संख्या कितनी है। देखना है कि फर्स्ट डिवीज़न वाले बालकों की संख्या कितनी है। तो फर्स्ट डिवीज़न वाला 80 पहले है, उसके बाद कह रहा साठ परसेंट बालक है, 80 में साठ परसेंट ही बालक है, उसमें भी पचास परसेंट ही बालक है प्रथम श्रेणी है, तो ये निकल कर आ जाएगा कितना, चौबीस आ जाएगा। अब फर्स्ट डिवीज़न वाले विद्यार्थियों की संख्या कितनी है, तो वो है चालीस परसेंट है, यानी अस्सी के चालीस परसेंट कितना हो गया, बत्तीस बच्चे हो गए, यानी बत्तीस बच्चे तो सिर्फ फर्स्ट डिवीज़न है, लड़का और लड़की मिला के उसमें चौबीस लड़के ही फर्स्ट डिवीज़न है, तो ये घट जाएंगे, तो इसे घटा कर जो आता है वो आठ वही लड़कियां हैं जो फर्स्ट डिवीज़न लाई है। प्रथम श्रेणी डिग्री वाली बालिकाओं की संख्या कितनी है, तो हो जाएगा आठ, बी सही है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। तीन सिक्कों को एक साथ उछालने में अधिक से अधिक एक हेड आने की प्रायिकता क्या होगी। तीन सिक्का को उछाला गया है तो परिणामों की संख्या अगर हम एन एस की बात करते हैं तो क्या हो जाएगा, दो के पावर थ्री हो जाएगा, यानी आठ। दो सिक्का में हेड और टेल होता है और कितने सिक्के हैं, तीन हैं, तो पावर में यानी एन एस तो आठ हो जाएगा। लेकिन हमारा जो प्रोबेबिलिटी निकल कर आता है पी ई बराबर वो होता है एन ई बटा एन एस होता है। लेकिन हमें एन ई तो मिल गया, एन एस तो मिल गया है, अब एन ई क्या है वो निकालना है। एन एस बराबर तो आठ है। तो यहाँ जो प्रश्न में कह रहा है कि तीन सिक्कों को एक साथ उछालने से अधिक से अधिक एक हेड, तो क्या क्या बन सकता है वो देखिए। एक में अगर हेड आया तो दो में टेल आ सकता है, एक में टेल, एक में हेड, एक में टेल, ये बन सकता है। एक बन सकता है टेल, टेल और हेड। कह रहा है कि अधिक से अधिक एक हेड, माने एक ही हेड होना चाहिए, यानी दो टेल होना चाहिए, तो कितना बनेगा, तीन ही परिणाम बन सकता है। तो हमारा जो निकल कर आ गया यानी वो निकल कर आ गया तीन। तो अब निकल जाएगा पी ई बराबर हो जाएगा कितना, तीन बटा एन ई बटा आठ एन एस। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। चार लड़के, दो लड़कियां, तीन लड़के एवं एक लड़की वाले विद्यार्थियों के दो वर्ग है। एक एक छात्र को दोनों वर्गों से चुना जाता है। एक लड़का और एक लड़की चुने जाने की प्रायिकता का योग क्या होगा? तो आइए देखते हैं कि इसमें प्रायिकता जो बनेगा कि चार लड़कों में किसे चुनना है, एक को चुनना है और एक लड़की को भी इसमें चुनना है। तो तीन लड़के एक लड़की है, एक तो ये है और एक ये है। तो इसमें से अगर लड़का चुन लिया तो इसमें से एक लड़की चुनना होगा। तो इसके चुनने के लिए क्या करें, एक ही लड़की है उसमें एक चुनेंगे। पहला कॉम्बिनेशन ये बना, प्लस दूसरा में जो बन रहा है कि अगर हम इधर से लड़की चुनते हैं यानी दो सी वन चुनते हैं तो तीन वाले से एक लड़का चुनेंगे कितने में, तो तीन लड़कों में से एक लड़की चुनेंगे और ये है। और टोटल जो इसे बटा कर देंगे, टोटल कितने स्टूडेंट है, चार दो छः तीन नौ एक दस, और चुनने का कितना है, दो ही चुना है, तो दस से टू। जब इसे आप सोल्व कीजिएगा तो जो हमारा ये निकल कर आता है वो निकल कर आता है दो बटा नौ। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि ए ने पैंतीस सौ रुपया लगाकर एक व्यापार आरंभ किया तथा पाँच माह के बाद बी भी कुछ धन लगाकर ए के साथ साझेदार हो गया। एक वर्ष के बाद प्राप्त लाभ को उनमें दो दशमलव तीन के अनुपात में बांट दिया गया, तो व्यापार में बी द्वारा निवेशित धन कितना होगा? तो माना कि बी द्वारा निवेशित धन कितना है, तो वो है एक्स है। अब कह रहा है क्या कि पैंतीस सौ रुपया लगाकर एक व्यापार आरंभ किया गया पाँच माह के बाद, यानी अगर पैंतीस सौ हुआ उसमें बारह है तो कितने ये ए के साथ साझेदार हो गया, एक वर्ष बाद लाभ हुआ। बी कितने पाँच महीना बाद आया था सात और गुना कितना एक्स, तो इसका आंसर जो हो जाएगा अथी जो हो जाएगा दो बटा तीन के अनुपात में फ़ायदा हुआ है। अब हमें यहाँ से मान है ना कि एक्स का मान निकालेंगे तो जो हमारा निकल कर आ जाएगा वो है नौ हज़ार, यानी एक्स जो है बी जो है वो कितना धन लगाकर अथी शुरू किया था तो वो है नौ हज़ार। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा बी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित सारणियों में से पुरुष को उनके आयु के अनुसार वर्गीकृत किया गया है और बताना है कि तीस से चालीस वर्ष आयु के बीच पुरुषों की संख्या क्या होगी। तो तीस से अधिक कितना है, अठहत्तर है, तीस से अधिक तो ये तो होगा, और चालीस वर्ष से अधिक है अड़सठ वो। अब पूछ रहा है कि तीस और चालीस आयु के बीच का है तो यानी अठहत्तर माइनस अड़सठ, तो जो हमारा आंसर आ जाएगा वो हो जाएगा दस। तो सही जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा दस, सी हो जाएगा।
अगले प्रश्न पे चलते हैं कि तीन संख्याओं का हरात्मक माध्य, हरात्मक माध्य अठारह है, यदि दो संख्याएं बारह तथा छत्तीस है तो तीसरी संख्या क्या होगा। तो हरात्मक मान यानी एच एम की बात कर रहा है, तो वन बाई एच एम बराबर है वन बटा N into one by A plus one by B plus one by C dot dot ये होता है वन बाई एच एम बराबर। तो वन बाई एच एम जो हमारे पास जो है वो दिया हुआ है कितना, अठारह, और वन बाई एन कितना है, तीन संख्या की बात कर रहा है तो तीन एक बटा बारह प्लस एक बटा छत्तीस प्लस एक बटा एक्स है। जब इसे आप सोल्व कीजिएगा तो एक्स का जो मान निकल कर आ जाएगा वो आ जाएगा अठारह। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि ए और बी किसी काम को मिलकर बारह दिन में कर सकते हैं, जबकि ए अकेला उसी काम को तीस दिन में कर सकता है। बी अकेले उसी काम को कितने दिन में कर सकता है। बी द्वारा एक दिन का भाग क्या है, तो एक बटा बारह माइनस एक बटा तीस, तो जो हमारा निकल कर आएगा पाँच माइनस दो बटा साठ बराबर एक बटा बीस भाग। तो बी का कार्य कितना होगा पूरा, तो बीस दिन में पूरा होगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। और इस तरह भी आप बना सकते हैं, ए प्लस बी कितने बारह दिन में करता है, ए करता है तीस दिन में, तो कुल अगर हम देखा जाए कि लसा ले लेंगे तो साठ हो जाएगा तीस और बारह के, और इसका जो हो जाएगा क्या है, क्षमता पाँच है और इसका क्षमता दो है। यानी अब जो क्षमता बी का है, ए का तो दो निकल गया, तो बी का कितना क्षमता था, तो पाँच माइनस दो बराबर तीन, टोटल काम साठ है और तीन क्षमता है, तो इसे भागा देंगे साठ से, तो आंसर जो है कल क्या आ जाएगा वो हो जाएगा बीस। इस तरह भी आप सोल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट अगले प्रश्न पे चलते हैं। यदि आकृति में बहिष्कोण का मान 120 डिग्री है तो कोण बी 90 डिग्री का है, तो त्रिकोण में कोण एक्स का मान क्या हुआ, ये कोण क्या हुआ, तो ये पूरा 180 डिग्री का है, ये 120 है, तो यानी 180 माइनस बीस कर 120 कर देंगे तो कितना आ जाएगा साठ, यानी ये जो हमारा कोण होगा वो साठ डिग्री होगा। और हम जानते हैं कि त्रिभुजों का योग बराबर 180 डिग्री होता है, यानी नब्बे प्लस साठ, ये नब्बे प्लस साठ प्लस एक्स बराबर एक सौ अस्सी डिग्री है, तो एक्स का मान जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा तीस डिग्री हो जाएगा। आप इस तरह भी निकाल सकते हैं। एक और मेथड है जिसे आप निकाल सकते हैं कि एक्स बराबर जो हमारा होता है 120 डिग्री माइनस नब्बे डिग्री सीधे 30 डिग्री, यानी ये बहिष्कोण माइनस ये बी का कोण घटा देंगे तब हमारा ये मान आ जाता है। ये डायरेक्ट ये भी बन जाता है, लेकिन ये भी इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। अगले प्रश्न पे चलते हैं। एक टंकी 25 बाल्टियाँ से भर जाती है, उस बाल्टी की अपेक्षा दो बटा पाँच भाग आयतन वाली कितनी बाल्टियों से यह टंकी भर जाएगी। तो माना कि बाल्टी की धारिता है जो एक्स लीटर है, तब टंकी की धारिता कितना होगा, पच्चीस एक्स लीटर, क्योंकि पच्चीस बाल्टियों से भर जाती है। अब नई बाल्टी के जो धारिता है वो क्या है, उस बाल्टी की अपेक्षा दो बटा पाँच है, यानी दो एक्स बटा पाँच है। तो टंकी भरने में छोटी बाल्टी उसको कितना लगेगा, तो टोटल टंकी कितना है पच्चीस एक्स के, उससे भरा जा रहा है टू एक्स बटा फाइव से फाइव ऊपर चला जाएगा, तो एक्स एक्स कट गया, तो पच्चीस पच्चीस क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा एक सौ पच्चीस बटा दो, यानी जो हमारा आंसर हो जाएगा साढ़े बासठ पूर्णांक एक बटा दो, आंसर बीस बीस सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, लड़कों की एक पंक्ति में राकेश दाहिने ओर से ग्यारहवां स्थान पे है, दाहिने ओर से ग्यारहवां स्थान पे है और बाईं ओर से मोहन जो है वो पंद्रहवें स्थान पर है। अगर मोहन से राकेश बारह है, अगर मोहन से राकेश बारह है तो पंक्ति में कुल कितने लड़के हैं, इसका आंसर हो जाएगा पंक्ति में कुल कितने लड़के हैं, तो पंद्रह प्लस ग्यारह प्लस बारह माइनस एक बराबर सैंतीस। इसका सही आंसर हो जाएगा सी सैंतीस। अगले प्रश्न पे चलते हैं, निम्नलिखित का मान क्या होगा। आइए इसे सोल्व करते हैं। इसे दो माइनस एक बटा दो करते हैं इक्वल टू एक बटा दो हो जाएगा। इसे अगर सोल्व करते हैं तो तीन माइनस एक बटा तीन यानी दो बटा तीन करते हैं। इसे अगर सोल्व करते हैं तो चार माइनस एक बटा चार यानी तीन बटा चार हो जाएंगे। इसे अगर सोल्व करते हैं तो एन माइनस वन और क्या हो जाएगा माइनस वन बटा एन माइनस वन हो जाएगा। और अगर हम इसे सोल्व करते हैं तो एन माइनस वन बटा एन हो जाएगा। और ये देखिए जो हमारा एक नया सीरीज बन के आएगा, एक बटा दो गुना दो बटा तीन गुना तीन बटा चार गुना जो हमारा ये बन के आएगा वो हो जाएगा एन माइनस टू बटा N minus one into N minus one बटा एन। इस तरह हमारा सीरीज बन के आ रहा है। तो हमारा ये दो दो कट जाएगा, ये तीन तीन कट जाएगा और ये एन एन कट जाएगा, ये भी किसी से कट जाएगा। तो हमारा ये शुरुआत का और एक लास्ट का बचेगा, तो जो आंसर निकल के आएगा वो वन बटा एन आएगा। तो आंसर हो जाएगा क्या, वो हो जाएगा, इसमें आंसर जो दिया हुआ है वो नहीं है तो उपयुक्त में से कोई नहीं, डी हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं, वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जिसको आठ पाँच चार तथा बारह से भाग देने पर तीन शेष बचता है किंतु नौ से भाग देने पर कोई शेष नहीं बचता है। तो सबसे पहले हमें आठ पाँच चार और बारह के एलसीएम निकालेंगे, कितना आ जाएगा एक सौ बीस आ जाएगा। अब अगर संख्या को हम एक से गुना करते हैं एक सौ बीस ही रखते हैं और प्लस तीन जो शेष बच रहा है तीन रखते कितना हो जाएगा एक सौ तेईस। तो ये तो संभव ही नहीं है क्योंकि ये किसी से डिवाइड नहीं हो रहा है। अगर हम दो रखते हैं यहाँ एक सौ बीस प्लस ये तीन करते हैं जो शेष है तो हमारा निकल कर आएगा दो सौ तैंतालीस। अगर उसे नौ से डिवाइड करते हैं तो ये पूरे पूरे कट जा रहा है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी दो सौ तैंतालीस।
अगले प्रश्न पे चलते हैं कि चौबीस, इकतीस, अंठावन और उनासी में कौन सी संख्या घटा दी जाए कि पहली दो संख्याओं में बची हुई संख्याओं का अनुपात दूसरी दो संख्याओं से बची हुई संख्याओं के अनुपात से समानुपाती हो। तब माना कि सभी संख्याओं में से x को घटाया जाए तो क्या होगा, चौबीस माइनस एक्स अनुपात इकतीस माइनस एक्स समानुपाती होगा अंठावन माइनस एक्स अनुपात उनासी माइनस एक्स। इस तरह बन के हमारा एक आएगा। यहाँ से आप x के मान सोल्व कीजिएगा तो अंठानवे बटा चौदह आएगा, तो आंसर हो जाएगा सात। इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि एक संख्या का नौवां भाग अपने दसवें भाग से चार अधिक है, वह संख्या कौन सी है। माना कि अगर अभीष्ट संख्या क्या है, x है, और x का नौवां भाग अपने से दसवें भाग से चार अधिक है, यानी नौवें भाग में दसवें भाग घटा देंगे तो चार निकल कर आएगा। जब यहाँ से आप सोल्व कीजिएगा तो ये होगा दस एक्स माइनस नौ एक्स बराबर तीन सौ साठ, तो एक्स का जो मान हो जाएगा वो तीन सौ साठ आ जाएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा बी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट है कि जीरो दशमलव नौ छः क्यू माइनस जीरो दशमलव वन क्यू बटा जीरो दशमलव नौ छः स्क्वायर प्लस जीरो दशमलव जीरो नौ छः प्लस जीरो दशमलव वन के स्क्वायर है। तो ये है कितना, एक Q minus B Q formula पर बेस्ड है। आप इसे जब सोल्व कीजिएगा इसे तोड़कर तो ये जो आएगा आंसर वो हो जाएगा डी जीरो दशमलव आठ छः। नेक्स्ट प्रश्न है कि वर्तमान में पिता अपने पुत्र से तीन गुनी आयु का है, पाँच वर्ष पहले उसकी आयु पुत्र की आयु से चार गुनी थी, वर्तमान में पुत्र की आयु क्या है। तब माना कि पुत्र की वर्तमान आयु जो है वो एक्स वर्ष है और पिता की वर्तमान आयु कितना हो, तीन गुनी है, तो थ्री एक्स है। अब क्या कर रहा है कि पाँच वर्ष पहले यानी थ्री एक्स माइनस फाइव बराबर है वर्तमान वर्ष पहले उसकी आयु पुत्र की आयु से चार गुनी है, पुत्र की आयु से चार गुनी, पुत्र में भी एक्स घटेगा उसके चार गुना होगा। यहाँ से जब हम सोल्व करेंगे तो एक्स का मान जो हमारा आ जाएगा वो हो जाएगा पंद्रह वर्ष, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं कि निम्न चित्र में त्रिभुज प्रदर्शित करता है आदमी, आयत प्रदर्शित करता है नौकरी करने वाले लोग तथा वृत्त प्रदर्शित करता है डॉक्टर। इस चित्र का वह स्थान कौन सा है जो उन आदमी डॉक्टरों को जो नौकरी नहीं करते हैं प्रदर्शित करता है, ये देखना है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा कि संख्या जो सात है, ये जो सात है वो उन आदमी डॉक्टरों को प्रदर्शित करता है जो नौकरी नहीं कर रहा है, क्योंकि ये आदमी का प्रदर्शित कर रहा है, ये नौकरी का और ये डॉक्टर का। इसका जो अथी हो जाएगा वो हो जाएगा सात, आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी। नेक्स्ट प्रश्न है, एक सरलीकरण है रूट सात माइनस दो रूट दस प्लस रूट पाँच प्लस दो रूट छः का मान क्या होगा। आप इसे इस तरह लिख सकते हैं, पाँच प्लस दो माइनस दो रूट पाँच प्लस रूट दो, इसे आप लिख सकते हैं। और ये जो लिखना है उसे आप लिख दीजिए दो प्लस तीन पाँच हो जाएगा, प्लस दो रूट दो गुना रूट तीन। जब इसे आप सोल्व कीजिएगा तो हमारा जो अगला टर्म निकल के आएगा वो रूट पाँच माइनस रूट दो के स्क्वायर, ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे ये बेस्ट हो गया और ये ए प्लस बी के होल स्क्वायर पे हो गया है, यानी प्लस रूट दो प्लस रूट थ्री के स्क्वायर। जब इसे सोल्व कीजिएगा तो हमारा आएगा रूट पाँच प्लस रूट तीन आंसर, और इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी। अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात करना है और बताना है कि लुप्त अंक क्या होगा। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि किस तरह से सीरीज है। तो अगर हम ये चार उठाते हैं, चार गुना दो करते हैं, अब प्लस दो करते हैं तो हमारा जो निकल के आता है वो दस किसके, इसके बराबर। ठीक, अगर हम इससे करते हैं छः गुना दो प्लस दो करते हैं तो ये जो होगा चौदह इसके बराबर है। ठीक, इसी में आठ गुना दो सोलह प्लस दो अट्ठारह, तो ये जो निकल के आएगा वो हो जाएगा तेरह गुना दो प्लस दो यानी छब्बीस प्लस दो बराबर अट्ठाईस। तो यहाँ जो आंसर होगा वो होगा अट्ठाईस। सही आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्नवाचक चिन्ह पे क्या अच्छा रहेगा ये बताना है। तो आइए पहले जो स्तंभ में है वो देखना है। नौ गुना आठ किया हुआ है और माइनस सात किया हुआ है, यानी इन दोनों को गुना किया गया है और इसे घटाया गया था। तो जो हमारा निकल कर आएगा वो बहत्तर माइनस सात बराबर पैंसठ, तो इसका जो हो जाएगा ये पैंसठ है। इसी तरह अगर छः गुना हम पाँच करते हैं, छः पच्चीस तीस हो जाएगा और चार घटाते हैं तो छब्बीस हो जाएगा, यानी इन दोनों के गुना ये है। सेम इस तरह के गुना करने पर ये घटाने पर उनचालीस आएगा, यानी एक्स गुना छः माइनस थ्री बराबर उनचालीस आना चाहिए। तो इसको जब सोल्व करेंगे तो एक्स का जो हमारा मान आ जाएगा वो आ जाएगा सात के बराबर, यानी सात छः का बयालीस माइनस तीन बराबर उनचालीस, तो आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या है कि ए से अधिक, ए से ए बी से अधिक किंतु सी से कम अंक प्राप्त करता है, डी ई से कम किंतु ए से अधिक अंक प्राप्त करता है। यदि सी डी से कम अंक प्राप्त करता है तो यह बताइए कि ए बी सी डी में सबसे अधिक अंक कौन प्राप्त करता है। तो ये जो हमारा बन के आएगा वो क्रम वो होगा ई डी सी ए और बी, इस तरह के क्रम बनेगा। तो सबसे अधिक अंक कौन प्राप्त करता है तो आंसर हो जाएगा डी। अगला है शब्दकोश में दिए गए वर्ण क्रम के अनुसार लिखिए। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, पहले कौन लिखाएगा तो ये लिखाएगा, उसके बाद ये, उसके बाद ये लिखाएगा, उसके बाद ये और उसके बाद ये, तो जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। अगले प्रश्न में कि यदि ए भागा को दर्शाता है, बी प्लस को दर्शाता है, सी माइनस को दर्शाता है और डी गुना को दर्शाता है, तो इतना का क्या होगा सोल्व करने पर। तो जब आप इसे सोल्व कीजिएगा चौबीस भागा छः गुना चार उसके बाद है क्या है, प्लस नौ और माइनस आठ हो जाएगा। जब इसे सोल्व कीजिएगा तो इक्वल टू आएगा कितना, सत्रह, तो आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द या अक्षर संख्या को चुनिए। छत्ता, मधुमक्खी, ऊंचा, नीड़। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी, गड़ूर। जिस प्रकार छत्ते का निर्माण मधुमक्खी द्वारा होता है उसी प्रकार ऊंचा नीड़ का निर्माण गड़ूर द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट सीरीज का प्रश्न है, देखिए ये किस तरह के सीरीज है। तो डी से जो हमारा है वो बी गया है, माइनस दो गया है, और एच से एफ गया है, ये भी माइनस दो गया है, यानी इसमें सभी जो है वो माइनस दो दो गया है। तो अगला सी से माइनस अगर हम दो करते हैं तो ए आएगा, जी को माइनस दो करते हैं तो क्या आएगा, ई आएगा, के के माइनस दो करते हैं तो आई आएगा, ओ को माइनस दो करेंगे एम आएगा, और क्या है एस को माइनस दो करेंगे तो क्यू आएगा, और डब्लू को माइनस दो करेंगे तो यू आएगा। तो इसका जो आंसर निकल के आएगा वो हो जाएगा बी। नौ अनुपात चौबीस समानुपात खाली स्थान अनुपात आठ। तो आइए देखते हैं ये किस तरह बना हुआ है। अगर नौ को हम वन बटा तीन करते हैं तो हमारा आ जाएगा क्या, तीन आ जाएगा। अगर चौबीस को हम वन बटा तीन करते हैं तो ये आ जाएगा आठ, यानी वन बटा तीन किया हुआ है, ये इससे होगा और ये इससे, तो जो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा वो हो जाएगा डी। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि श्यामपाल ने चोपड़ा को बताया मेरठ के लिए बस हर आधे घंटे बाद जाती है, पिछले बस अभी पाँच मिनट पहले गई है, अगली बस दो बज के बीस बजे अपराह्न जाएगी। समय पाल ने चोपड़ा को यह सूचना लगभग किस समय दी? तो जो हमारा ये दी एक बज के हो जाएगा, क्योंकि पाँच मिनट गई हुई बस हो गई, यानी अभी जब दे रहा है पाँच मिनट पहले, यानी एक अगर पचास में जाता तो दस मिनट इधर हो जाएगा और बीस, दो बज के बीस मिनट यानी तीस हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, एक बज के पचपन मिनट। आप इस तरह से भी निकाल सकते हैं, दो अनुपात दो जीरो माइनस जीरो दशमलव तीन जीरो तीस मिनट का, तो आंसर हमारा निकल के प्लस जब पाँच मिनट चला गया है तो हमारा आ जाएगा एक अनुपात फाइव फाइव। नेक्स्ट है एक बज के पचपन मिनट हो जाएगा आंसर। दिए गए आरेख में कितने आयत हैं ये देखना है, दिए गए आरेख में, तो इसमें जो है एक भाग वाले आयतों की संख्या जो है वो पाँच है, दो भाग वाले आयतों की संख्या चार होगा, तीन भाग वाले आयतों की संख्या दो होगा। और सभी को जब जोड़ दीजिएगा तो हमारा निकल कर जो आएगा वो आंसर हो जाएगा डी ग्यारह। अगला प्रश्न है कि कौन सा वेन आरेख शिक्षकों, विद्वानों और छात्रों को सही प्रकार से दर्शाता है। शिक्षक, विद्वान और छात्रों को सही प्रकार से दर्शाता है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ये, क्योंकि कुछ छात्र शिक्षक तथा विद्वान दोनों हो सकते हैं, तो सही उत्तर जो होगा वो डी होगा। एक हो जाएगा शिक्षक, एक हो जाएगा छात्र, एक हो जाएगा विद्वान।
अपने घर से दक्षिण पश्चिम की ओर मुख करके कविता पंद्रह मीटर चलती है। कितना चलती है? तो पंद्रह मीटर चलती है। इसके बाद कहते हैं फिर वह उत्तर की ओर मुड़कर बारह मीटर चलती है। उत्तर की ओर मुड़कर बारह मीटर चलती है। अब वो अपने घर से जो उसका प्रारंभिक स्थल था कितनी दूरी पर है ये देखना है। ये जो दूरी है वो कितनी दूरी है, तो ये पंद्रह है, ये बारह है, तो निश्चित है कि ये हमारा जो निकल कर आएगा वो नौ के बराबर होगा, क्योंकि पंद्रह के स्क्वायर माइनस बारह के स्क्वायर के अंडर रूट जो हो जाएगा तो आंसर हो जाएगा नौ मीटर। नेक्स्ट देखते हैं, कुछ समीकरण किसी व्यवस्था के आधार पर हल किए गए हैं, उसी आधार पर हल किए गए समीकरण का सही उत्तर ज्ञात करना है। यानी ये देखना है कि सात छः चार को इस तरह कैसे लिखा गया है। तो बहुत सिंपल सी है, छः को यहाँ पर लिखा गया है शुरुआत में, यानी बीच वाला को शुरू में लिखा गया है, और सबसे लास्ट में अति फर्स्ट में है उसको बीच में लिखा गया है, और लास्ट वाला को लास्ट में ही लिखा गया है। सेम इसमें भी ऐसे किया गया है, और अगर इसमें हम करते हैं तो बीच वाला को सबसे क्या करते हैं, फर्स्ट में लिखते हैं, और शुरुआत वाला को बीच में लिखते हैं, लास्ट वाला को लास्ट नहीं रहने देते हैं, तो हमारा आंसर निकल के आएगा एक सौ बानवे बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, पच्चीस चौबीस मीटर ऊंची दीवार पर चढ़ने वाला एक आदमी एक दिन में सोलह मीटर चढ़ा, लेकिन शाम को तीन मीटर चालीस सेकंड नीचे फिसल गया। उस दिन वह आदमी कितनी दूर पहुंचा? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा सोलह माइनस तीन दशमलव चार यानी बारह दशमलव छः मीटर ही पहुंचा, तो आंसर हो जाएगा बी। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि निम्नलिखित प्रश्नों में से एक या दो वक्तव्य दिए गए हैं, जिसके आगे दो निष्कर्ष एक और दो निकाले गए हैं। आइए देखते हैं वक्तव्य एवं निष्कर्ष के प्रश्न क्या कह रहा है कि कुछ स्कूल प्रयोगशालाएं हैं, कुछ स्कूल प्रयोगशालाएं हैं, सभी प्रयोगशालाएं नाट्यशालाएं हैं। यानी ये प्रयोगशाला की अगर हम बात करते हैं तो इसमें कहता है कि सभी प्रयोगशालाएं क्या है, नाट्यशाला है, और कुछ जो है स्कूल है वो प्रयोगशाला है, यानी कुछ स्कूल भी है जो प्रयोगशाला है, यानी उसमें नाट्यशाला भी आ जाएगा। तब निष्कर्ष में कह रहा है कि कुछ नाट्यशालाएं स्कूल है, कुछ नाट्यशालाएं स्कूल है, ये तो बिल्कुल सही लग रहा है। कोई भी स्कूल नाट्यशालाएं नहीं है, गलत है, कुछ तो है ही, तो ये गलत हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा केवल निष्कर्ष एक निकलता है, इसका आंसर हो जाएगा ए। अगला है वक्तव्य एवं निष्कर्ष के प्रश्न। कैक्टस पौधे गुद्देदार होते हैं, कैक्टस पौधे गुद्देदार होते हैं, लेकिन उन्हें कम पानी की आवश्यकता होती है। निष्कर्ष में सभी गुद्देदार पौधे कैक्टस होते हैं, ये बिल्कुल सही बात नहीं है। कैक्टस पौधे को कम पानी की आवश्यकता होती है, ये सही है, क्योंकि उन्हें कम पानी की आवश्यकता होती है। तो आंसर हो जाएगा डी, केवल निष्कर्ष सेकेंड निकलता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, निम्नलिखित वर्ग में कितने त्रिभुज हैं। इसमें देखना है कि कितने त्रिभुज है, तो आंसर हो जाएगा बी, टोटल चौदह त्रिभुज है।
अगले प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों को प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, हेयरटी नहीं बनाया जा सकता है कैरेक्टर से। दिए गए शब्द में अक्षरों का प्रयोग करके हेयरटी शब्द नहीं बनाया जा सकता क्योंकि दिए गए मूल शब्द के अक्षरों में अक्षर बाई नहीं है, कैरेक्टर में कहीं बाई नहीं है, इसमें बाई है। एडमिनिस्ट्रेशन, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, मिनिस्टर, क्योंकि मिनिस्टर शब्द नहीं बनाया जा सकता है, मूल शब्द में अक्षरों में ई नहीं है, यहाँ पर जो ई है इसमें कहीं भी ई नहीं है, तो आंसर हो जाएगा बी। अगला, एक वृत्ताकार कागज को एक विशेष ढंग से मोड़ा गया और फिर एक बार छिद्रित करके खोला गया है। उत्तर आकृतियों को देखकर बताइए कि उसे किस उत्तर आकृति में दिए गए ढंग से मोड़कर छिद्रित किया गया है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, इस तरह के करके मोड़कर उसे छेद किया गया है, तभी ये जब खुल के निकलेगा तो यहाँ भी बनेगा, यहाँ भी बनेगा और ये यहाँ भी बनेगा, चार तरह का ये बनेगा। और ये जो है बीच में वो भी इस तरह के बनेगा, यहाँ भी बनेगा और यहाँ भी और यहाँ भी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं कि ऐसी संख्याओं के समूह का चयन कीजिए जिनमें कुछ समान गुण धर्म है, इकतीस उन्नीस इकतालीस जैसा। पहले देखना ये किस तरह है वो देखना है। तो इसका जो हमारा आंसर निकल के आता है कि दिए गए वो संख्या सी है जो समान गुण धर्म वाला है, क्योंकि संख्याओं का समूह अभाज्य संख्याओं का समूह है। उनतीस सत्रह सैंतीस भी अभाज्य संख्या है, इकतीस उन्नीस इकतालीस भी अभाज्य संख्या का समूह है। नेक्स्ट है, यदि चित्र को दर्पण के सामने रखा जाए तो आपका सही प्रतिबिंब क्या होगा। अगर इसे दर्पण के सामने रखा जाए तो सही प्रतिबिंब क्या होगा, इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या, तो हो जाएगा डी। सही प्रतिबिंब जो होगा वो होगा डी। नेक्स्ट है, उन निम्न विकल्पों में से कौन सा विकल्प नीचे दिए हुए शब्दों को सार्थक क्रम दर्शाता है। ये देखते हैं कि कौन सा है। तो सबसे पहले क्या होगा, वर्षा होगा, उसके बाद क्या होगा, नदी का निकलेगा, उसके बाद सहायक नदी बनेगा, उसके बाद उसमें है, उसके बाद पूरी एक नदी हो जाएगी, और उसके बाद क्या है वो समुद्र में जाएगा, समुद्र में पानी जाएगा, और उसके बाद एक सागर में जाकर मिलेगा। तो ये हो जाएगा छठे नंबर में। तो इसका जो आंसर होगा निकल कर वो आएगा सी, छः एक तीन चार पाँच दो। अगला प्रश्न है कि सूर्यास्त होते सूरज की ओर अपनी पीठ करके रेशमा चलना शुरू करता है। सूर्यास्त होते सूरज की ओर अपनी पीठ करके रेशमा चलना शुरू कर देता है, यानी वो पश्चिम में सूर्यास्त होता है, पूरब की ओर चलना शुरू करते है। कुछ मिनट बाद वह बाएं घूम जाती है। किधर घूम जाती है? बाएं घूम जाती है और चलती रहती है। तब थोड़ी देर बाद वह दाएं घूम जाती है और फिर दाएं घूम जाती है। इस क्षण वह किस दिशा में जा रही है? तो वो दक्षिण दिशा की ओर जा रही है। आंसर हो जाएगा ए। यदि गुडनेस को इस तरह कोड में लिखा जाता है तो ग्रेटनेस को कैसे लिखा जाएगा? तो ये देखा है कि गुडनेस से ऐसे क्या लिख रहा है, तो जी से अगर हम प्लस एक करते हैं तो एच होगा, और क्या है ओ से माइनस एक करते हैं ओ से माइनस एक करते हैं तो एन है, ओ से प्लस एक करते हैं तो पी है, यानी एक बार प्लस एक बार माइनस एक बार प्लस एक बार माइनस किया जा रहा है एक एक का। उसी प्रकार अगर हम ग्रेटनेस को अगर प्लस एक करते हैं तो होगा पहला अक्षर एच होगा, आर अगर एक माइनस करते हैं तो क्यू होगा। उसी तरह ई को प्लस एक करेंगे तो एफ होगा, माइनस ए को करेंगे एक तो जेड होगा, तो जो हमारा निकल के इस तरह आएगा वो होगा डी। अगला प्रश्न है कि दो घोड़े ए और बी पहले चक्कर में तीन अनुपात दो अनुपात की गति से दौड़ते हैं, दूसरे चक्कर में अनुपात बदलकर चार अनुपात सात हो जाता है, तीसरे चक्कर में अनुपात बदलकर आठ अनुपात नौ हो जाता है। दोनों घोड़ों के बीच कुल मिलाकर अनुपात में कितना अंतर है ये देखना है। तो शुरुआत के जो घोड़े का है वो अनुपात पहले कर लीजिए कि दो प्लस सात प्लस नौ एक ही अनुपात में है, और दूसरे का है तीन अनुपात तीन प्लस चार प्लस आठ है, यानी कितना है तो ये हो जाएगा ए और बी दोनों घोड़े के बीच के मिलाकर अनुपात में कितना अंतर है, तो ए और बी में अंतर कर देंगे तो हमारा निकल कर आ जाएगा एक का अठारह एक का पंद्रह, यानी तीन के डिफरेंस है, तो आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, यदि किसी भाषा में फिफ्टी को C A C T Y, car को पोल और टार को टोल लिखा जाता है तो टैरिफ को उस भाषा में कैसे लिखा जाएगा। तो आइए देखते हैं। एफ को सी लिखा गया है, आई को ए लिखा गया है, एफ को सी लिखा गया है, टी को टी ही रह दिया गया है, बाई को बाई ही रह दिया गया है, यानी शुरुआत इस तरह लिखा गया। तो अगर हम इसके बात करते हैं तो सी को पी लिखा गया है, ए को ओ लिखा गया है और जो हमारा आर है उसको आर को एल लिखा गया है, टार को टॉ लिखा गया, टी को रहने दे दिया है, ए को ओ रह किया है, आर को एल किया है। तो इसी तरह अगर हम टेरिफ की बात करते हैं तो टेरिफ जो लिखाएगा टी को टी रहने दे रहा है, ए को क्या कर रहा है, ए को ओ कर रहा है, आर को क्या कर रहा है तो आर को एल लिख रहा है। तो हमारा जो निकल कर आएगा इस तरह वो हो जाएगा डी ट्वेल्व को। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए विकल्पों का सही उत्तर ज्ञात करके के लिए चिन्हों को बदलिए तथा तदनुसार उसे हल कीजिए। यहाँ पर जो लिखा हुआ है वो चिन्ह को बदलना है और उसके बाद हल करना है। तो नौ गुना आठ गुना सात चौबीस इस तरह नहीं है, अगर नौ प्लस आठ प्लस आठ सात करेंगे तो ये निकल कर चौबीस आएगा। उसी तरह इसको प्लस करेंगे तो सात तीन दस चार चौदह सही होगा। इसे भी प्लस करेंगे तो नौ एक दस दो बारह होगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी आकृति समाजशास्त्र, मनोविज्ञान और मानविकी के बीच संबंध को दर्शाती है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। मनोविज्ञान आता है समाजशास्त्र में, मनोविज्ञान और समाजशास्त्र आता है मानविकी में। इस तरह देखिएगा तो आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों में से उसे चुनिए जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है।
अब यहाँ देखना है कि ये पहली संख्या और ये दूसरी संख्या है, तो दूसरी संख्या ये पहली दूसरी, अगर हम इसमें चेक करते हैं तो जो दूसरी संख्या है वो बराबर है पहली संख्या के स्क्वायर में एक घटाने पर, तीन तिया का नौ माइनस एक आठ होगा। अगर इसे भी चेक करते हैं तो एक के स्क्वायर माइनस एक बराबर जीरो। अगर इसे चेक करते हैं छः के स्क्वायर माइनस एक बराबर पैंतीस, इसे चेक करते हैं तो क्या हो जाएगा सत्रह उनचास माइनस एक बराबर अड़तालीस होगा, ना कि पचास होगा। तो ये हमारा सबसे भिन्न है, तो आंसर हो जाएगा D. D E P Q T U और एम ओ में कौन सा है ये देखना है। डी से ई गया प्लस एक गया है, पी से क्यू गया है प्लस एक गया है, टी से यू गया है प्लस एक गया है, लेकिन एम से ओ गया है प्लस दो गया है, यानी ये डिफरेंस है, आंसर हो जाएगा डी। बैगन, परवल, कद्दू और पालक में क्या है डिफरेंस, तो आंसर हो जाएगा डी पालक। पालक को छोड़कर अन्य सभी सब्जियां हैं, जबकि पालक जो है वो साग है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। मधु ने कहा मेरी माता के इकलौते पुत्र, मेरी माता के इकलौते पुत्र अशोक का कोई पुत्र नहीं है, निम्नलिखित में से क्या निष्कर्ष निकाला जा सकता है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, अशोक की केवल पुत्रियां हैं, क्योंकि मधु की माँ का केवल एक पुत्र अशोक है, अतः मधु अशोक की बहन है। अशोक का कोई पुत्र नहीं है, अर्थात अशोक की केवल पुत्रियां ही निकाला जा सकता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है 134 नंबर के कि देखना है कि एक खाली स्थान पे यहाँ पर कौन सा डिजिट आएगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि दो के अगर हम स्क्वायर करते हैं तो वो चार के बराबर है, तीन के स्क्वायर करते हैं तो नौ के, पाँच के पच्चीस। अगर हम नौ के स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो नौ नमा इक्यासी हो जाएगा। तो आंसर जो हो जाएगा डी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या अक्षर ज्ञात करना है। O L M Z N K B P I by R किस तरह है, तो आइए देखते हैं। ओ से एम गया है माइनस दो, एम से के गया है माइनस दो, के से माइनस दो और फिर माइनस दो अगर जाएगा तो हमारा निकल कर आएगा जी। ए से जेड गया है माइनस एक है, जेड से बी गया है क्या है प्लस दो है, बी से बाई गया है माइनस तीन है, यानी माइनस प्लस माइनस हो रहा है, अगला होगा प्लस का, लेकिन एक एक बढ़ रहा है तो एक दो तीन चार, यानी प्लस यहाँ चार होगा। तो बाई का प्लस चार अगर हम करते हैं तो हमारा निकल कर आता है सी। ठीक लास्ट वाला को देखते हैं। लास्ट जो हमारा है एल से एन गया है वो क्या है प्लस दो किया है, एन से पी गया है तो उसमें भी प्लस दो किया है, पी से आर गया है इसमें भी प्लस दो किया है, तो आर से प्लस दो कितना होगा टी होगा, यानी जी सी टी होगा। आंसर जो हमारा होगा वो हो जाएगा कौन सा, तो आंसर हो जाएगा सी।
पाँच तीन छः ग्यारह नौ बारह सत्रह पंद्रह अठारह के बाद क्या होगा? तो पाँच में से माइनस दो करेंगे तो तीन होगा, तीन में से प्लस तीन करेंगे तो छः होगा, छः में से प्लस पाँच करेंगे तो ग्यारह होगा, ग्यारह में से माइनस दो करेंगे तो नौ होगा, फिर प्लस तीन होगा, प्लस पाँच होगा, यानी तीन तीन का सीरीज बन रहा है। अगर देखा जाए तो यहाँ इससे ये, इससे ये और इससे ये, ये तीन एक जगह का सीरीज है, इसके बाद यहाँ से फिर सीरीज है, ये है। तो अगर हम उसी तरह चेक करते हैं, एक में माइनस दो होगा, एक में प्लस तीन होगा, एक में प्लस पाँच होगा, फिर रिपीट होगा। तो अट्ठारह के बाद जो हमारा आएगा वो प्लस पाँच में आएगा, तो हो जाएगा तेईस, आंसर बी हो जाएगा। ए सी ए ई ए जी ए आई ए किस तरह लिखा हुआ है और उसका अगला टर्म क्या होगा? तो देखिए ये तो सिमिलर है, इसके बाद जो जाएगा यहाँ पर ए ही होगा, लेकिन उससे पहले वाला पूछ रहा है। तो सी से हमारा क्या है, ई गया है, ई से क्या गया है, जी, जी से क्या गया आई, आई के के बाद के होगा। आंसर जो हमारा निकल कर आएगा वो होगा के, डी सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं, 138 नंबर। अब किस तरह ये सीरीज है तो आइए देखते हैं। चार गुना तीन अगर हम करते हैं तो क्या हो जाएगा बारह। अब बारह के स्क्वायर करते हैं तो एक सौ चौवालीस। ग्यारह गुना नौ करते हैं तो क्या होगा निन्यानवे, निन्यानवे का स्क्वायर स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा अंठानवे सौ एक। सिर्फ पंद्रह गुना छः करेंगे तो क्या आ जाएगा नब्बे, पंद्रह छः नब्बे। उसका अगर हम स्क्वायर करेंगे तो नौ नौ इक्यासी सौ आ जाएगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित चित्रों में से एक पासे के चार रूप दिखाए गए हैं, इनमें तीन के सामने वाले फलक पर कौन सी संख्या है? बताना है कि तीन के सामने वाला में, तो तीन के विपरीत जो होगा वो देखना है। पहले इसमें से दो फलक अगर सेम है, यहाँ पर दो फलक सेम है, तो ये जो होगा इसके विपरीत होगा, तो तीन के विपरीत पूछ रहा है प्रश्न, तो आंसर हो जाएगा सी, चार होगा। अगला प्रश्न है कि कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति के प्रसार चिन्ह को एक्स को मोड़कर बनाई जा सकती है? तो यहाँ पर क्या है, वन के जो अपोजिट होगा वो डेल होगा, स्टार के जो अपोजिट होगा वो तीन होगा, और सी के जो अपोजिट होगा वो होगा पाँच। यहाँ पर हमारा तीन निकल कर आ गया है, तो जो इसका आंसर हो जाएगा, इसका जो हमारा आंसर निकल कर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, तो ये आंसर हो जाएगा बी। इस तरह के बन के हमारा आ जाएगा, इस तरह आंसर हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है कि नीचे दी गई जानकारी को ध्यानपूर्वक पढ़कर उस पर आधारित प्रश्नों को उत्तर दीजिए। एक पजल है, A B C D E F छः जांच चौकियाँ है, एफ जांच चौकी डी से पंद्रह किलोमीटर उत्तर है, जो बी से पच्चीस किलोमीटर उत्तर पूरब में है, ए जांच चौकी एफ से पाँच किलोमीटर पश्चिम में है और सी से पंद्रह किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में है। बी ए तथा ई से सीधी रेखा में है, जांच चौकियाँ बी तथा ई एक दूसरे से तीस किलोमीटर दूर है। इसे थोड़ा आराम से सोल्व कीजिएगा। इस तरह के आप एक ग्राफ बनकर हमारे पास आएगा, उसे थोड़ा ध्यान रखिएगा।
कि किस तरह ग्राफ बनता है। ये बी होगा, यहाँ पर ई होगा, तो इसका जो आंसर हो जाएगा यहाँ पर सोल्व कर लीजिएगा, आंसर हम बता दे रहे हैं। एक सौ इकतालीस का बी हो जाएगा अस्सी किलोमीटर लगभग हो जाएगा, और एक सौ बयालीस का जो आंसर आएगा वो हो जाएगा बी। एक सौ तैंतालीस का प्रश्न है कि पांच मित्रों में बी से ए नाटा है परंतु ई से लंबा है, सी बी से कुछ लंबा है परंतु डी बी से नाटा है और ए से कुछ लंबा है, सबसे नाटा कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ई हो जाएगा सबसे इस, इसका आंसर जो हो जाएगा वो बी, सी सबसे लंबा हो जाएगा और सबसे नाटा जो हो जाएगा वो हो जाएगा ई। तो प्रश्न में क्या कर रहा है, सबसे नाटा कौन सा होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि पांच लोग उत्तर की ओर मुंह करके एक पंक्ति में बैठे हैं, बाई एक्स की बाईं ओर है, बाई जेड के दाईं ओर बैठा है, भी एक्स के दाईं ओर बैठा है और डब्लू बाई के बाईं ओर। यदि जेड पंक्ति के एक छोर पर बैठा है तो मध्य में कौन बैठा है? ये इस तरह के सीरीज आ जाएगा। तो जो हमारा आंसर हो जाएगा मध्य में कौन बैठा हुआ है तो बाई, आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, उद्यान में निम्न चित्र में वर्ग उस क्षेत्र को दर्शाता है जहाँ कटहल के पेड़ लगाए गए हैं, वृत्त आम के पेड़ों को दर्शाता है, त्रिभुज नारियल के पेड़ों को। उस क्षेत्र में कौन सी संख्या दर्शाती है जिसमें सभी प्रकार के पेड़ हैं? तो ये चार है जिसमें सभी प्रकार के पेड़ हैं। ये चार नहीं, ये तीन है जो सभी प्रकार के पेड़ हैं, चार नहीं हो जाएगा। ये जो तीन है जहाँ पे सभी प्रकार के पेड़ हैं, आंसर हो जाएगा बी। अगला है, निम्नलिखित आरेखों में से कौन सा आरेख विज्ञान, गणित और जैविक के संबंध को दर्शाता है? और इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए, क्योंकि जो गणित है वो विज्ञान और जैविक से अलग है और जो जैविक है वो विज्ञान के ही अंतर्गत आता है। गणित अलग, विज्ञान के अंदर जैविक, तो आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए। अगला है, किसी जगह कुछ लड़के और कुत्ते हैं, यदि सिरों की कुल संख्या सात और पैरों यानी टांगों की कुल संख्या बीस हो तो बताइए कि वहाँ कितने लड़के और कितने कुत्ते हैं। तो आप इसे सोल्व कर लीजिएगा कि माना कि लड़कों की संख्या एक और कुत्तों की संख्या बाई, तो एक्स प्लस बाई दिया हुआ है सात और two x plus four y बराबर दिया है बीस, क्योंकि पैरों के है, लड़कों की संख्या दो पैर होता है और कुत्तों के चार होता है, तो two x plus four y बराबर बीस होता है। सोल्व कीजिएगा तो एक्स का मान चार और वाई के मान तीन आ जाएगा, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। श्याम कहती है कि राजीव के पिता के पिता मेरे पिता हैं, तदनुसार श्याम का राजीव से क्या संबंध है? और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, पिता की बहन यानी बुआ संबंध है। अगला है, दिए गए वैकल्पिक शब्दों में उस शब्द को चुनिए जो शब्द केमोथेरेपी के अक्षरों को प्रयोग द्वारा नहीं लिखा जा सकता है, और इसका आंसर हो जाएगा सी, पैंथर नहीं लिखा जा सकता। कि दिए गए मूल शब्द में अक्षरों में एन नहीं है, इसमें एन है और इसमें एन नहीं है, तो पैंथर नहीं बनाया जा सकता।
नेक्स्ट प्रश्न है कि किसी सांकेतिक भाषा में मास्टर को सम्राट लिखते हैं तो उसी सांकेतिक भाषा को कैरेट को कैसे लिखा जाएगा। तो आइए देखिए कि वो किस तरह लिखा हुआ है। शुरुआत के जो तीन अक्षर है उससे अपोजिट क्या है, एस को यहाँ, ए को यहाँ और एम को यहाँ लिखा है। ठीक उसी तरह टी को यहाँ, ई को यहाँ और आर को यहाँ लिखा है। तो अगर हम कैरेट को लिखते हैं C A double R O T caret के लिखते हैं तो शुरुआत के तीन अक्षर को क्या लिखेंगे, आर ए सी और उसके बाद टी ओ आर। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा, डी रैक्टर। ये था प्लेटफॉर्म के टेस्ट सीरीज नंबर चौदह। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।